Guys good morning. आज मैंने सुबह ही दूध पका लिया है। डर के मारे जैसे ही दूध आया वैसे ही मैंने पकने को रख दिया है। और यहाँ मेरी चाय बन रही है तुलसी की पत्ती और अदरक की। बस चाय पक भी गई है। इस समय तुलसी की पत्ती खाना बहुत ज़रूरी है, इम्यूनिटी पावर बहुत अच्छा रहता है, इसलिए मैं कई दिनों से तुलसी की पत्ती की चाय पी रही हूँ और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसलिए आप लोग भी तुलसी की पत्ती को खाइए, चाहे जिस तरह खाइए, चाहे डायरेक्ट खाइए या काढ़ा बना करके या चाय में डाल करके। एक चीज़ मैं और रूटीन में लेकर आई हूँ, फूले हुए बादाम भी बहुत अच्छे होते हैं हेल्थ के लिए। तो बस इसको मैंने रात को पानी में डाल दिया था। अब मॉर्निंग में इसको छील करके पहले ये खाएंगे, उसके बाद चाय पियेंगे। चलिए आपको मिलती हूँ थोड़ी देर में।
अब मैं यहाँ लंच प्रिपेयर कर रही हूँ। एक कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है। अभी जब गर्म हो जाएगा तब इसमें मैंने लहसुन, हरी मिर्च और प्याज डाल दिया है। इसको ज़्यादा नहीं भूनना है। फिर इसके ऊपर मैंने करेला डाल दिया है। करेले को रात में ही मैंने छील करके, काट करके उसमें नमक मिला दिया था और फ्रिज में रख दिया था। अगर आपको दही आइसक्रीम जैसी जमानी है तो गुनगुने दूध में थोड़ी सी दही डाल करके उसको ढाँक करके माइक्रोवेव के अंदर रख देंगे। माइक्रोवेव को ऑन नहीं करना है, माइक्रोवेव को बंद ही रखना है। दो तीन घंटे में दही अच्छी जम जाएगी। अब मैं यहाँ Mango Lassi बना रही हूँ। तो एक मिक्सी के जार में मैंने पका आम लिया है। अब इसमें मैं दही डाल रही हूँ, फिर पिसी शक्कर डाल रही हूँ, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। इसको मिला लेंगे, मिला करके फिर इसको चला लेंगे। इसमें अब मैं दूध ऐड करूँगी। आप चाहें तो ना भी ऐड करें, लेकिन दूध डालने से एक टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जितना आपको लिक्विड ही रखना अपने हिसाब से आप दूध ऐड करिए। इसको फिर से मिक्स कर लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी आपको जितनी रखनी है देख लीजिए, क्योंकि अभी ये फ्रिज में जाएगा तो गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें मैं इलायची का पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसको एक बार और चलाएंगे। ये हमारी लस्सी तैयार हो गई। अब इसको हम ग्लास में निकाल करके फ्रिज में रख देंगे। जब ठंडी हो जाएगी तब आप पीजिए। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। तो ये हमारी लस्सी रेडी हो गई।
करेले को बीच बीच में चलाते जाना है। अब इसमें मैं मसाले ऐड कर रही हूँ। धनिया पाउडर, हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा नमक। ये सब ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे तो सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। ये अच्छी से भुन गई है।
दही देख लेते, दही भी जम गया होगा। दही जम गया है, कितना अच्छा दही जमा है। जैसा मैंने दिखाया था आपको, ऐसा अगर आप दही जमाते हैं तो बहुत ही अच्छा दही जमेगा। अभी इसको फोड़ना नहीं है, इसको फ्रिज में रख देंगे कम से कम दो तीन घंटे के लिए। मैं।
दोपहर के दो बज चुके हैं, बच्चों ने लंच कर लिया, मैं भी लंच कर रही हूँ। तो ये आज छोटा सा ब्लॉग था। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा।